हेलो दोस्तों, तो चलिए आज बात करते हैं एक बहुत ही अच्छे dhamakedar series की, जो पर डे हर रोज़ एक वीडियो आप लोगों को जो है इसमें दिया जाएगा। और ये बात किया जा रहा है UPPSC AE और UPSSC je। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगता है, ये सीरीज़ अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, कमेंट ये तीनों चीज़ें कीजिए और कमेंट भी कीजिए कैसी वीडियो लगी और कैसा वीडियो आप लोगों को चाहिए, ये अच्छा है या नहीं, इसका भी कमेंट करें। और जैसी जैसे डिमांड या जैसे क्वेश्चन बन रहे हैं पेपर में, सेम वैसा ही पेपर ओरिजिनल UPPSC AE 2013 और ऊपर जे ऊपर UPSSC je का मैं launch कर रहा हूँ। तो आइए चलिए शुरुआत करते हैं पहले सीरीज के साथ, मैं intro tech से शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक वर्ष से अधिक भंडारण के लिए सरसों भंडारण नमी की प्रतिशत मात्रा कितनी होनी चाहिए? वैसे जनरली दोस्तों जो है सरसों की नमी प्रतिशत मात्रा जनरली छः से सात होती है, छः से सात होता है, लेकिन इसमें जो दिया है छः, तो छः हम क्लिक कर देंगे। ऑप्शन हमारा क्या सही होगा, छः। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक एयर टाइट अनाज भंडारण में कीड़े मारने के लिए ऑक्सीजन का प्रतिशत घटकर लगभग होना चाहिए। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर जो है बी सही है, इसका आंसर बी सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रेफ्रिजरेशन की सामान्यतया प्रयोग में आने वाली इकाई समतुल्य है, यानी जो रेफ्रिजरेशन में हम यूज करते हैं रेफ्रिजरेशन किसके बराबर होता है या नॉर्मल यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन कितने बराबर होता है लगभग, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, पचास किलो कैलोरी प्रति मिनट। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्टोरेज बिन में प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन दाब वितरण निम्नलिखित में से किससे संबंधित नहीं है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं जो प्रिंसिपल हैं प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन के, और इसमें से कौन सा नहीं है वो हमें चूज करना है, और इसका ऑप्शन सही होगा बी। बाकी सब हमारा Airy principle, Johnson principle, Rankine's principle, ये सारे सही हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गेहूं का एंगल ऑफ रिपोज होता है, वैसे जनरली गेहूं का एंगल आयरन जो होता है, एंगल ऑफ रिपोज जो होता है गेहूं का, वो होता है पच्चीस से अट्ठाईस, लेकिन हम यहाँ जनरली देख रहे हैं सोलह से अट्ठाईस दिया है, तो हमारा ऑप्शन नंबर हमारा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, सोलह से अट्ठाईस। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, बुखारी प्रकार की बुखारी प्रकार की संरचनाएं सामान्यतः किसके संग्रहण हेतु प्रयोग की जाती हैं? तो ये तो सब लोग जानते होंगे, ग्रेन स्टोरेज, ये ग्रेन ग्रेन के लिए जो है ये प्रयोग की जाती हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे ये ग्रेन की तरफ अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रैंकाइन सूत्र का उपयोग इनमें से किसे ज्ञात करने हेतु किया जाता है? तो हम जानते हैं रैंकाइन फार्मूला का यूज जो है हम लोग प्रेशर प्रेशर ज्ञात करने के लिए किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, और अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन प्रशीतन प्रणाली का भाग नहीं है। ये चार ऑप्शन दिए हैं और इसमें कूलिंग सिस्टम का कौन सा भाग नहीं है ये हमें बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा हो जाएगा सी ऑप्शन। यहाँ तक कि हम जानते हैं कंप्रेशन, इवेपोरेशन और कंडेंसर ये हमारे चारों होते हैं, तो हमारा क्वेश्चन का आंसर जो है सी होगा। अगला क्वेश्चन है सिलिंड्रिकल अनाज बिन की क्षमता होती है, तो ये तो हमको लगता है सारे लोगों को लगभग पता होगा। और सिलेंडर बिन की जो क्षमता होती है वो होती है हमारी एक से चालीस टन, बी ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन चलते हैं, बुखारी टाइप भंडारण संरचना की क्षमता होती है लगभग, ये काफ़ी ही जो है फेमस क्वेश्चन है, capacity of Bukhari type storage structure, तो हमारा इसका कैपेसिटी होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा है अंगूर के भंडारण हेतु अभीष्ट तापमान, तो इसका आंसर हो जाएगा बी आप सॉरी सी ऑप्शन। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बोरा भंडारण संरचना में बोरों के ढेर से ढेर की दूरी होती है, ये आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा, ऑप्शन नंबर बी दो मीटर। अगला क्वेश्चन है एक वर्ष के भंडारण के लिए गेहूं की अधिकतम प्रशीतन नमी अर्ध आधार पर होती है, कितना होती है आप लोग जैसे जानते हैं बारह से चौदह होती है, तो इसमें हमारा ऑप्शन बी तेरह सही है। अगला क्वेश्चन, प्याज के भंडारण हेतु अपशिष्ट तापमान है, प्याज के भंडारण के लिए तो आप लोग अगर पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी पढ़े होंगे तो उसमें दिया है जीरो, ऑप्शन नंबर सी सही है। पत्ता गोभी के भंडारण के लिए यहाँ रिलेटिव ह्यूमिडिटी कितनी होनी चाहिए, ये भी आप लोगों को पता होगा, डी नब्बे से पंचानवे। इनमें से कौन रेफ्रिजरेशन की इकाई है, तो आप लोग जानते हैं unit of refrigeration is option number D. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जॉनसन का सूत्र निम्नलिखित में से किसके अभिकल्पन में प्रयोग किया जाता है, तो आप लोग इसको भी जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो ऑप्शन नंबर ए डीप बिन के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा आलू भंडारण के लिए आदर्श तापमान होता है, तो आलू भंडारण के लिए ऑप्शन नंबर सी चार डिग्री सेंटीग्रेड। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, कोठार टाइप भंडारण की क्षमता होती है, तो कोठार टाइप भंडारण की क्षमता के लिए आप लोगों को पता होगा नौ से पैंतीस, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, धान के एरेशन के लिए सबसे अधिक प्रचलित एयर फ्लो रेट घन मीटर प्रति मिनट प्रति टन होता है, ये ये काफ़ी जो है अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर जो हो जाएगा option number A zero point zero seven two zero point two eight. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, मुराई टाइप भंडारण संरचना की क्षमता होती है, तो ये तो आप लोगों को काफ़ी अच्छे से पता होगा, ऑप्शन नंबर ए।
ये सही है, साढ़े तीन से अठारह टन। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक वर्ष के लिए भंडारण के लिए धान की अधिकतम प्रतिशत नमी होती है, तो अगर एक वर्ष के लिए करना है तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा बी, दस प्रतिशत। पानी का घनत्व तो होता है, ये तो सबको पता है, एक हज़ार किलोग्राम प्रति घन मीटर होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिंचाई जल की प्रति इकाई लीचिंग क्षमता अधिकतम होती है। इस क्वेश्चन में दोस्तों देखिए border irrigation, basin irrigation, reservoir irrigation और फाउंटेन इरिगेशन दिया है। अगर इसमें हमारा स्प्रिंकलर इरिगेशन होता तो वो सही होता, लेकिन यहाँ पे हमारा बॉर्डर दिया है तो यहाँ पे बॉर्डर सही होगा, बॉर्डर इरिगेशन लीचिंग क्षमता अधिकतम होती है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा है स्थानीय वायुमंडलीय दबाव का मापन करते हैं, तो ये तो सबको पता होगा, अगर नहीं पता है तो बैरोमीटर होता है, ऑप्शन नंबर बी। एक पास्कल इनमें से किसके बराबर होगा? एक पास्कल इक्वल टू होता है वन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न को किस परिस्थिति में खुली नाली में स्टेडी बहाव होता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन आयोग द्वारा जो है स्टार दिया गया है, यहाँ पे कंफर्म नहीं बताया गया है, ये स्टार मार्क है। अगर आप लोगों को जो अगर ये क्वेश्चन का आंसर पता हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। जल में डूबी चार एम एम नली में केशिका उत्थान साढ़े सात एम एम है, यदि उस तली में तीन एम एम व्यास की नली डाल दी जाए तो इसमें केशिका तो उत्थान कितना होगा? तो दोस्तों आपने कैपिलरी पढ़ा होगा, तो कैपिलरी में जो है एक फार्मूला आता है, इस अगर आप लोगों को फार्मूला पता है तो इस पर हल कर सकते हैं और इसका हम आंसर बता दे रहे हैं। इसका आंसर ये होगा ए पाँच पाँच दशमलव सात एम एम टू पाँच दशमलव सात एम एम। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहाव लेमिनार कहलाता है यदि पाइप में रेनाल्ड नंबर होता है। पाइप में रेनाल्ड नंबर अगर जो है पाँच सौ से कम है, रेनाल्ड नंबर ए सही होगा, अगर पाँच सौ से कम है तो बहाव जो क्या होगा, लेमिनार होगा। अगर यही चैनल में पूछ देता है, अगर यही चैनल में पूछ देता है, चैनल में, तो इसका पाँच सौ से कम, सॉरी पाँच सौ से पाँच सौ से कम पे लेमिनार होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा एक प्रकार का द्रव नहीं है? तो इसमें से द्रव देखिए कौन सा आइडियल द्रव होता है, रियल भी होता है, न्यूटोनियन भी होता है, लेकिन यहाँ पे स्ट्रॉन्ग द्रव नहीं होता है। अगले तरफ, अगले की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का फ्लूइड फ्लो नहीं है? जो फ्लूइड फ्लो करता है उसमें से एक प्रकार नहीं है। यहाँ पे देखिए दिया है स्टडी, स्टडी होता है, डायरेक्ट को छोड़ दीजिए, लेमिनार भी होता है, कंप्रेसिबल भी होता है, लेकिन डायरेक्ट नहीं होता है। तो ये हमारा जो आंसर हो जाएगा बी सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक चौड़ी आयताकार नाली में एक यूनिवर्स बहाव हेतु जीरो दशमलव पाँच मीटर गहराई तथा फ्रॉड नंबर एक दशमलव छः मीटर, निम्न में से कितना विशिष्ट ऊर्जा होगी? तो दोस्तों अगर इसका आंसर आप लोगों को पता हो तो बता सकते हैं, अन्यथा अगले वीडियो जब मैं बनाऊंगा तो उसमें इसका सोल्यूशन के साथ जो है इसका हम आंसर बता देंगे। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भूसी निकालना और दाल काला करना इनमें से किसके अंतर्गत आता है? तो ये आप बता सकते हैं, ग्रेडिंग के अंदर अंतर्गत आता है।
भूसी निकालना और दाल का अलग अलग करना, ये सॉरी ये जो है ए ऑप्शन सही है इसमें का, ऑप्शन नंबर ए सही है, क्लीनिंग। अगला बात करते हैं एल एस यू ड्रायर सर्वप्रथम किस स्थान पर विकसित किया गया? तो ये आप सभी लोग जानते हैं लुसियाना, लुसियाना यूएसए। तो इसमें देख सकते हैं लुसियाना कहाँ दिया है, ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे सही ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन, चलिए थैंक यू दोस्तों, इतने ही क्वेश्चन। और आप अगर और भी वीडियो इस सीरीज़ में और भी वीडियो चाहते हैं और मैं डालूंगा भी, अगर आप चाहते हैं तो हमारे जो चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए कैसी वीडियो लगी। और भी इससे अच्छी सीरीज़ मैं लाने वाला हूँ, जब तक एग्जाम नहीं हो जाता तब तक ये सीरीज़ चलती रहेगी। तो आप लोगों से जो है निवेदन है कि अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।